नमस्कार, स्वागत है आपका Asia News India में। मैं हूँ कीर्ति सिंह। चक्रवाती तूफान ताउते भले ही महाराष्ट्र और गुजरात से गुजर चुका हो, लेकिन झारखंड में अब इसके असर देखने को मिल रहे हैं। दरअसल कल देर रात को राज्य के अलग-अलग जिलों में तेज बारिश हुई और वज्रपात भी हुए, जिसे लेकर बताया जा रहा है कि राज्य में एक दर्जन से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। इनमें कई अलग-अलग ज़िले के लोग हैं, जैसे कि लातेहार और देवघर में जहां दो-दो लोगों की मौत हुई है। वहीं बोकारो से भी कुछ घटना सामने आ रही है, जहां कुछ लोग वज्रपात होने की वजह से झुलस चुके हैं। वहीं बोकारो में ही तीन और लोगों की मौत भी हो चुकी है। साथ ही जो झारखंड के अलग-अलग ग्रामीण ज़िले हैं, वहां पर इसके असर ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। तेज़ बारिश के साथ ये वज्रपात हुए, ठनका गिरने के वजह से कई किसान और कुछ लोग जो सुबह-सुबह खेतों में गए थे, उनमें से कई किसान की भी मौत की घटना सामने आ रही है। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि झारखंड में सबसे ज़्यादा बताया जा रहा है कि हज़ारीबाग में पैंतीस दशमलव जीरो मिलीमीटर से बारिश हुई, जहां पर लोगों लोगों को ठंडक महसूस हो रही है। वहीं बात करें झारखंड के मौसम विज्ञान वैज्ञानिकों की, तो उनका कहना है कि अभी राज्य में इसी तरह हल्के फुल्के बारिश होते रहेंगे और राज्य के कई जिलों में ठनके और वज्रपात गिरने की आशंका जताई जा रही है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि अभी आने वाले दो दिनों तक किसानों को अपने खेत में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि खुले जगह पर ज़्यादा वज्रपात हो रहे हैं। साथ ही सभी लोगों से अपील की गई है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ पर अपने घरों में ही रहें। इसके अलावा मौसम वैज्ञानिकों के द्वारा अभी झारखंड में अगले दो दिनों तक येलो अलर्ट जारी कर दी गई है, क्योंकि दो दिनों तक बताया जा रहा है कि हल्की पुल हल्की फुल्की बारिश होगी। हालांकि ये आसार कम जताए जा रहे हैं कि लोगों की मृत्यु की संभावना है, लेकिन इसके बावजूद ग्रामीण क्षेत्रों में जैसा कि मैंने आपको बताया कि कई लोग झुलस चुके हैं और कई लोगों की मृत्यु हो गई है। ऐसे में झारखंड सरकार और यहाँ के मौसम विभाग के वैज्ञानिकों का कहना है कि किसी भी प्रकार का रिस्क ना ले और बिना वजह घर से बाहर ना निकले, क्योंकि ये ताउते तूफान काफ़ी तेज़ी से आ रहा था। हालांकि महाराष्ट्र और गुजरात से अब ये ख़त्म हो चुका है और वहाँ पर भी कई लोगों की जानें जा चुकी है। बताया जा रहा था कि एक जहाज़ जो महाराष्ट्र से कुछ किलोमीटर दूर था, वही समुद्र में डूब गया, क्योंकि समुद्र में तेज़ समुद्री तूफान आने के वजह से ये डूब गया, जहां 136 लोग लापता है और कई लोगों की मृत्यु भी हो गई है। इसलिए झारखंड में भी इसे लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है और बिजली विभाग का भी ये कहना है कि अगर यहाँ पर बारिश या तूफान जैसे आ, मौसम होते हैं तो बिजली काट दी जाएगी। बाकी की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहे Asia News India के साथ रांची। तब तक के लिए घर पर रहे, सुरक्षित रहे।